इस वीडियो में हम Home Tab के Editing ग्रुप में sort and filter के बारे में जानेंगे। एक तो sort and filter को हम यहाँ से कर सकते हैं, एक sort and filter को हम डेटा टैब में जाके यहाँ पे जाके sort यहाँ से कर सकते हैं। अब हम यहाँ से Home Tab में जाके Editing ग्रुप में जाएंगे और यहाँ से sort and filter को करेंगे। यहाँ पे sort में हम ये सीखेंगे कि वैल्यूज़ को sort कैसे किया जाता है। जैसे सपोज करो ये नेम यहाँ पे दिए गए हैं, यहाँ पे ये नेम लिखे हुए हैं, ये सभी नेम रैंडम में है। अगर हम इनको असेंडिंग ऑर्डर में करना चाहते हैं तो ये कैसे करेंगे? इसको करने के लिए हम यहाँ पे नेम पे क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे sort में जाएंगे और sort में जाने के बाद यहाँ पे हम sort ए टू जेड यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखो जितने भी यहाँ पे नेम है यहाँ पे ये असेंडिंग ऑर्डर में हो जाएंगे, ए टू जेड इसमें हो जाएंगे। अगर यही नेम हमने डिसेंडिंग ऑर्डर में करने हैं, जैसे विजय ये सबसे ऊपर आए और ये अजय है ये नीचे चला जाए, तो ये कैसे करेंगे? इसको करने के लिए हम यहाँ पे sort में जाएंगे और sort में जाने के बाद sort जेड टू ए यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखो ये सभी नेम जो है ये sort हो जाएंगे जेड टू ए। तो जब ये वैल्यूज़ चेंज होती हैं तो ये ऑटोमेटिक जितना भी डेटा है ये साथ में चेंज हो जाता है। ये देखो सारा डेटा यहाँ पे चेंज हो गया है। इसके बाद इसको अंडू करेंगे, ये अंडू किया। अंडू करने के बाद अगर हम नंबर्स को करना चाहते हैं तो नंबर्स को भी हम sort कर सकते हैं। जैसे ये नंबर दिए गए हैं इंग्लिश के, ये मार्क्स है नीचे, जैसे इंग्लिश सब्जेक्ट इसको sort करना है असेंडिंग में, तो ये कैसे करेंगे? यहाँ पे इंग्लिश पे क्लिक किया और यहाँ पे sort and filter पे गए ए टू जेड, ये देखो लोएस्ट टू हाईएस्ट वैल्यू आ जाएगी। ये देखो सबसे लोएस्ट वैल्यू है, इसके बाद ये सबसे हाईएस्ट जो है ये सबसे नीचे है। अब अगर हम इसी वैल्यू को ऊपर लाना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, sort में जाएंगे और जेड टू ए यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो हाईएस्ट वैल्यू और ये सबसे नीचे लोएस्ट वैल्यू आ जाएगी। इसके बाद इसको अंडू किया। अंडू करने के बाद इसके बाद हम यहाँ पे sort and filter यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद अगला ऑप्शन है कस्टम sort. अगर यहाँ पे कस्टम sort पे हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। इसमें दिया गया है add label, delete label, copy label, option, ये सारा ही इसमें दिया गया है। जैसे यहाँ पे ये देखो ऐड लेबल, यहाँ पे ये लेबल नीचे ऐड करना है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये लेबल ऐड हो जाएगा। अगर इसको डिलीट करना है तो यहाँ पे डिलीट पे क्लिक करेंगे, ये डिलीट हो जाएगा।
अगर कॉपी करना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये कॉपी हो जाएगा। अगर इसको डिलीट करना है यहाँ से डिलीट हो जाएगा। इसके बाद अगला है ऑप्शन टैब। तो ऑप्शन टैब ये इसमें क्या होता है, जैसे ये डेटा है इसको sort करना है, यहाँ पे ऑप्शन आ जाएंगे। ये देखो ओरिएंटेशन, डेटा को कैसे sort करना है, sort टॉप टू बॉटम या लेफ्ट टू राइट। तो इसको हम यहाँ पे चेक करेंगे कि ये क्या होता है, sort टॉप टू बॉटम क्या होता है और sort लेफ्ट टू राइट क्या होता है। तो यहाँ पे इसको कैंसिल किया, इसको बंद किया, ये दूसरी शीट पे क्लिक किया। ओपन करने के बाद यहाँ पे जाएंगे sort and filter में, कस्टम sort में जाएंगे। कस्टम sort में जाने के बाद यहाँ पे तो ऑप्शन टैब यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये दो यहाँ पे ऑप्शन आ जाएंगे ओरिएंटेशन में, sort टॉप टू बॉटम। तो sort टॉप टू बॉटम ये जो होता है ये टॉप टू बॉटम होता है। जैसे ऐसे ही इसको sort किया जाए तो इसको बोला जाता है sort टॉप टू बॉटम। तो पहले क्या करेंगे हम, sort टॉप टू बॉटम करेंगे और इसके बाद सेकंड है sort लेफ्ट टू राइट। ये जो है लेफ्ट टू राइट है, ये ये जो है जब ये sort होके आएगा तो इसको बोला जाता है sort लेफ्ट टू राइट। यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद अब देखो यहाँ पे sort बाय, यहाँ पे दिया गया है sort बाय, यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आगे दिया गया है कि कॉलम बी को करना है या कॉलम सी को करना है। तो हमने कॉलम बी, ये देखो ये सारा जो है ये कॉलम बी है, इसको हमने sort करना है। तो हम यहाँ पे कॉलम बी पे क्लिक करेंगे, ये कॉलम बी यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद आगे दिया गया है सेल वैल्यू, हमने सेल वैल्यू इसको sort करना है। आगे सेल कलर दिया गया है फॉन्ट कलर, तो हमने सेल वैल्यू ये ली। ये लेने के बाद यहाँ पे स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट ये करना है कि छोटी वैल्यू पहले आए उसके बाद बड़ी वैल्यू आए, ऐसे करना है। तो यहाँ पे ऑप्शन है जैसे लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट ये करना है, तो हम स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट ये क्लिक करेंगे। यहाँ पे ये क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये डेटा जो है ये sort होके यहाँ पे आ गया। ये देखो सबसे छोटी वैल्यू, उससे बड़ी, उससे बड़ी, उससे बड़ी और सबसे बड़ी नीचे आ जाएगी। हाईएस्ट वैल्यू को ऊपर लाना है और ये जो लोएस्ट वैल्यू है इसको नीचे लाना है, तो ये कैसे करेंगे, फिर हम यहाँ पे sort and filter पे जाएंगे, कस्टम sort पे जाएंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे ऑप्शन पे जाएंगे। ऑप्शन पे जाने के बाद sort टॉप टू बॉटम और यहाँ पे ओके पे क्लिक किया। यहाँ पे ये जो है बी कॉलम इसी को रहने देंगे। इसके बाद ये वैल्यू, सेल वैल्यू, वैल्यू को sort करना है। इसके बाद यहाँ पे जो है लार्जेस्ट वैल्यू ये हमने ऊपर रखनी है, तो ये जो सेकंड ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक करेंगे, लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट, यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे तो जो सबसे बड़ी वैल्यू होगी वो सबसे ऊपर आएगी और जो सबसे छोटी होगी वो सबसे नीचे। ये देखो ओके पे क्लिक किया, तो ये जो सबसे बड़ी वैल्यू है ये सबसे ऊपर है और ये जो सबसे छोटी वैल्यू है ये सबसे नीचे है। इसके बाद अगर ये डेटा जैसे ये नीचे दिए गया है इसको Sort करना है तो ये कैसे करना है, इसको यहाँ पे क्लिक करेंगे Sort and Filter ऑप्शन पे। इसके बाद यहाँ पे कस्टम Sort पे जाएंगे, इसके बाद ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे Sort लेफ़्ट टू राइट यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद Sort बाय यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अब ये कौन सी रो है ये देखनी है हमने, तो ये रो है एट, ये एट नंबर की रो, इसको हमने Sort करना है। तो इसको Sort करने के लिए हम यहाँ पे रो एट यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे इसको। ये रो एट सेलेक्ट की, यहाँ पे रो एट आ गई। सेल वैल्यू, यहाँ पे सेल वैल्यू लिखी, यही हमने Sort करनी है। इसके बाद लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट, इसका मतलब ये है कि जो सबसे बड़ी वैल्यू है वो पहले आए और जो सबसे छोटी है ये लास्ट में आए। तो हम यहाँ पे लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट ये रखा है यहाँ पे। इसके बाद ओके पे क्लिक किया तो ये देखो सबसे बड़ी वैल्यू यहाँ पे आ गई। इसके बाद उससे छोटी, उसके बाद उससे छोटी, उसके बाद उससे, और सबसे छोटी वैल्यू जो है यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद शीट नंबर वन यहाँ पे जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद फिर हम यहाँ पे Sort and Filter पे जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद आगे है कस्टम Sort, यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद है यहाँ पे आगे, यहाँ पे चेक किया हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ माई डेटा हैज़ हेडर, कि ये जो डेटा दिया गया है इसमें हेडर है। ये देखो serial number, name, English, chemistry, physics, math, computer science और टोटल, ये हेडर यहाँ पे लगा हुआ है। तो अगर हेडर लगा हुआ है तो यहाँ पे वैल्यू हेडर की शो होगी। ये देखो ये जितने भी आ रहे हैं, जैसे सीरियल नंबर है, नेम है, इंग्लिश है, chemistry, physics, maths, computer science, ये टोटल, तो ये हेडर लगा हुआ है। तो जब हम डेटा को Sort करते हैं तो डेटा हेडर से Sort नहीं होता है, वो डेटा नीचे से Sort होता है। जैसे नेम, इससे नीचे जितना भी ये नेम लिखे हुए हैं यहाँ से डेटा Sort होगा। तो अगर हम यहाँ पे इसको अनचेक कर देते हैं, ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, इसको अनचेक कर दिया। अनचेक करने के बाद जब हम इसको डेटा को Sort करेंगे तो ये देखो ये हेडर को भी साथ मिलेगा। अब ये जैसे सीरियल नंबर है, नेम है, इंग्लिश है, केमिस्ट्री है, ये डेटा को Sort सेकंड रो से नहीं करेगा, ये फर्स्ट रो से डेटा को Sort करेगा, क्योंकि अब हमने यहाँ पे इसको हेडर को हटा दिया है। तो ये जो हेडर है ये ए बी सी डी, ये जो ऊपर है कॉलम यहाँ से लेगा। तो इसको चेक करने के लिए ये देखो Sort बाय, जब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ए बी सी डी ये देखो सारे कॉलम यहाँ पे आ जाएंगे। तो आने के बाद अब जब हम डेटा को Sort करेंगे तो ये डेटा यहाँ से Sort होगा, ऊपर से रो फर्स्ट से ये डेटा Sort होगा।
तो हम क्या करते हैं, इसको चेक ही रहने देते हैं। यहाँ पे चेक करने के बाद आगे है यहाँ पे कॉलम में sort बाय, तो कॉलम में यहाँ पे sort बाय, यहाँ पे हम मोर बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे अब क्या sort करना है, हमने नेम को sort करना है। यहाँ पे नेम आ गया। नेम आने के बाद cell value, sort on cell value, यहाँ पे हम ऑप्शन लेंगे, जैसे सेल कलर, कलर के हिसाब से इसको sort करना है। तो यहाँ पे सेल कलर पे क्लिक किया तो सेल कलर आ गया। तो ऑर्डर में यहाँ पे दिया गया है, कलर दिए गए हैं। यहाँ पे हमारे पास तीन कलर है, जैसे ये येलो है, रेड है, ग्रीन है। अब हम क्या चाहते हैं, हम ये चाहते हैं कि ये जो ग्रीन कलर है ये सबसे ऊपर आए। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे ग्रीन कलर पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो ग्रीन कलर यहाँ पे आ गया। अब ऑन टॉप, अब यहाँ पे दो ऑप्शन है, टॉप में करना है कि बॉटम में करना है। इसको ग्रीन कलर को हमने टॉप में रखना है यहाँ पे, तो हम यहाँ पे करेंगे ऑन टॉप। यहाँ पे क्लिक किया, ऑन टॉप यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद जब हम ओके पे क्लिक करेंगे तो ग्रीन कलर सबसे ऊपर आ जाएगा। ये देखो ओके पे क्लिक किया तो ये जो ग्रीन कलर वाले थे ये सारे यहाँ पे ऊपर टॉप में आ गए। ये रेड कलर हमने सबसे नीचे लाना है ये, तो ये कैसे करेंगे, इसको करने के लिए फिर हम यहाँ पे sort and filter पे जाएंगे, कस्टम sort पे जाएंगे और इसके बाद यहाँ पे sort बाय, यहाँ पे नेम, ये नेम ही है, यहाँ इसको ही करना है। हमने नेम लिया, ऑर्डर में यहाँ पे जाना है और यहाँ पे क्लिक करना है रेड। रेड करने के बाद यहाँ पे टॉप है, इस यहाँ पे करना है हमने बॉटम, कि रेड जो है सबसे बॉटम में हमने नीचे रखना है इसको। तो ऑन बॉटम किया और ओके पे क्लिक किया तो ये देखो जो रेड कलर में यहाँ पे नेम लिखे थे वो सबसे नीचे यहाँ पे आ जाएंगे। इसके बाद अगर इसको वैल्यू के हिसाब से sort करना है, यहाँ पे इंग्लिश सब्जेक्ट पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे sort and filter पे क्लिक किया, इसके बाद कस्टम sort, यहाँ पे यहाँ पे हम कॉलम सेलेक्ट करेंगे, जैसे इंग्लिश ये लिया हमने। यहाँ पे इंग्लिश लेने के बाद ये यहाँ पे दिया हुआ है, जैसे sort ऑन, यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे वैल्यू के हिसाब से इसको sort करना है। यहाँ पे सेल वैल्यू इसको सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे ऑर्डर में क्या करना है, स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट करनी है, या यहाँ पे और भी ऑप्शन है लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट ये करना है। तो हमने क्या करना है, स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट ये करना है। यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद ओके पे क्लिक किया तो ये देखो सबसे छोटी वैल्यू जो है सबसे ऊपर है और सबसे बड़ी वैल्यू सबसे नीचे है। तो ये वैल्यू के हिसाब से आ जाएगा। ग्रीन है ये सबसे ऊपर करने हैं और ये जो ब्लू है ये सबसे नीचे करने हैं। तो ये कैसे करेंगे, इसको करने के लिए यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद sort and filter यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद कस्टम sort यहाँ पे गए और यहाँ पे sort बाय यहाँ पे हम किस कॉलम को सिलेक्ट करेंगे, ये है टोटल वाला, तो टोटल पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये टोटल यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद सेल वैल्यू, तो यहाँ पे ऑप्शन लेंगे हम ये फ़ॉन्ट कलर, ये सेल वैल्यू हमने कर लिया है, सेल कलर ये कर लिया है, अब ये फ़ॉन्ट कलर ये करेंगे। तो यहाँ पे फ़ॉन्ट कलर यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये जो फ़ॉन्ट कलर यहाँ पे दिए गए हैं ये ग्रीन हमने सबसे ऊपर रखने हैं। तो, तो ये दो कलर है, अब ग्रीन को सबसे ऊपर रखना है, ग्रीन को सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद तो इसको टॉप में रखना है, टॉप पे क्लिक किया, ओके पे क्लिक किया, तो ये देखो, तो ये देखो जो भी ग्रीन कलर में हमने वैल्यू लिखी थी वो सबसे टॉप में आ गई और जो ब्लू कलर में लिखी थी वो सबसे नीचे यहाँ पे आ गई। इसके बाद है sort and filter में Filter, तो Filter को हम यहाँ से भी लगा सकते हैं। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, ये Filter यहाँ पे लग जाएगा। अगर इसको हटाना है फिर क्या करेंगे हम, यहाँ पे sort and filter पे जाएंगे और यहाँ पे Filter पे फिर क्लिक करेंगे, ये यहाँ से हट जाएगा। Filter को यहाँ पे हम कीबोर्ड शॉर्टकट से भी ओपन कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम क्लिक करेंगे कीबोर्ड से कंट्रोल शिफ्ट और एल, ये देखो ये प्रेस किया, प्रेस करने के बाद ये Filter यहाँ पे लग जाएगा, ये Filter लग के आ गया। अगर कीबोर्ड की शॉर्टकट की से इसको हटाना है तो कैसे करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट और एल, ये देखो प्रेस किया, ये यहाँ से हट जाएगा। इसके बाद हम यहाँ पे sort and filter पे जाएंगे, Filter पे क्लिक किया तो यहाँ पे Filter आ जाएगा। आने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस Filter केमिस्ट्री सब्जेक्ट है, इसके नीचे यहाँ पे मार्क्स दिए गए हैं, यहाँ पे Filter पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जैसे ये दिए गए हैं यहाँ पे नंबर Filter, तो नंबर Filter यहाँ पे हम क्लिक करेंगे इक्वल, जो इक्वल वैल्यू है यही हमें चाहिए Filter होके आए, तो हम यहाँ पे इक्वल पे क्लिक करेंगे। इक्वल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम ये मोर बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे जो इक्वल वैल्यू है, जो 85 यहाँ पे हमने इसको क्लिक किया 85 को, यहाँ पे 85 आ जाएगा कि इक्वल वैल्यू जो है 85 के वो आए, तो हम ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो केमिस्ट्री सब्जेक्ट में जिसके नंबर 85 है वो यहाँ पे आ जाएंगे, इक्वल नंबर यहाँ पे आ जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे फिर जाएंगे और जाने के बाद अगर हम यहाँ पे जाते हैं नंबर Filter पे जाएंगे, डज नॉट इक्वल जो कि बराबर नहीं है, यहाँ पे डज नॉट इक्वल यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे 82 पे क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे, तो ये देखो यहाँ पे 82 के इक्वल यहाँ पे नंबर नहीं है वो यहाँ पे आ जाएंगे।
इसके बाद फिर यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद नंबर Filter और यहाँ पे ग्रेटर देन। अब जो है यहाँ पे हम वैल्यू भरेंगे कि इसके ग्रेटर देन वैल्यू ये यहाँ पे आए। यहाँ पे ग्रेटर देन पे क्लिक किया, इसके बाद यहाँ पे आ जाएगा ग्रेटर देन। तो ग्रेटर देन में कितने से ऊपर वाली वैल्यू चाहिए, जैसे सपोज करो हमें 82 से ऊपर वाली वैल्यू चाहिए तो हम यहाँ पे 82 पे क्लिक करेंगे, 82 यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद ओके पे क्लिक किया तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये जितनी भी यहाँ पे वैल्यूज़ आई है ये 82 से ऊपर वाली वैल्यूज़ हैं, तो ये Filter होके यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे और अगला है नंबर Filter में ग्रेटर देन इक्वल टू, तो ग्रेटर देन इक्वल टू यहाँ पे क्लिक करेंगे तो क्या होगा, ग्रेटर देन और इक्वल टू ये नंबर आएंगे यहाँ पे। यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे, मोर बटन पे क्लिक करने के बाद ग्रेटर देन और इक्वल टू वैल्यू जैसे यहाँ पे 67 पे हमने यहाँ पे क्लिक किया, 67 पे क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक किया तो ये देखो 67 एक तो यहाँ पे आ गई और 67 से ऊपर जितनी भी वैल्यू है ये भी यहाँ पे Filter होके आ गई। तो ये हो गया। इसके बाद आगे यहाँ पे Filter पे क्लिक किया, नंबर Filter यहाँ पे गए, लेस देन, अब कम वैल्यू जो है यहाँ पे कंडीशन हम लगाएंगे लेस देन, यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक किया और लेस देन जैसे 55 से लेस देन कितनी यहाँ पे वैल्यूज़ हैं, यहाँ पे 55 हमने यहाँ पे रखा 55, इसके बाद ओके पे क्लिक किया तो ये देखो 55 से लेस देन एक ही वैल्यू है जो कि यहाँ पे आ गई, Filter होगी। इसके बाद फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे नंबर Filter और यहाँ पे लेस देन इक्वल टू जो कि लेस देन इक्वल टू है तो यहाँ पे क्लिक किया। अब लेस देन इक्वल टू यहाँ पे वैल्यू कोई भी भरेंगे, यहाँ पे जैसे 55 लिया, ओके पे क्लिक किया, ये देखो लेस देन इक्वल टू 55 यहाँ पे वैल्यू भरी थी तो 55 और इससे कम 49 यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पे फिर क्लिक किया, इसके बाद आगे है बिटवीन, बिटवीन मतलब बीच वाली वैल्यू कौन कौन सी है वो लेनी है। बिटवीन पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद ग्रेटर देन, पहले ग्रेटर देन यहाँ पे भरेंगे 67 और यहाँ पे लेस देन यहाँ पे हमने 85 किया और 67 और 85 के बीच में जो वैल्यू है वो यहाँ पे आए, ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो 67 और 85 के बीच वाली जितनी भी वैल्यू है यहाँ पे केमिस्ट्री सब्जेक्ट में वो यहाँ पे आ जाएंगी। इसके बाद यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद नंबर Filter यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे आ जाएगा टॉप 10 कि टॉप 10 ये वैल्यू यहाँ पे आए तो टॉप 10 नहीं हमें यहाँ पे चाहिए शो टॉप, कितनी वैल्यू चाहिए, ये ऐसे 3 वैल्यू चाहिए, टॉप 3, ये देखो 3 यहाँ पे भरा हमने। इसके बाद ओके पे क्लिक किया तो ये देखो टॉप 3 वैल्यू यहाँ पे केमिस्ट्री सब्जेक्ट की यहाँ पे आ जाएंगी। इसके बाद फिर यहाँ पे Filter किया, Filter करने के बाद यहाँ पे क्लिक किया, अब जो है यहाँ पे अबव एवरेज यहाँ पे क्लिक करेंगे तो जिसकी अबव एवरेज है यहाँ पे आ जाएगी। तो ये देखो अबव एवरेज वाले यहाँ पे आ जाएंगे। इसके बाद अगला नंबर फॉर्मेट में बिलो एवरेज यहाँ पे क्लिक किया, ये बिलो एवरेज वाले आ जाएंगे। अगर हमें ये सारे चाहिए तो हम यहाँ पे जाएंगे और ये सिलेक्ट ऑल पे क्लिक किया, ओके पे क्लिक किया, तो यहाँ पे जितनी भी ये वैल्यूज़ थी सभी वैल्यूज़ यहाँ पे आ जाएंगी। इसके बाद हम नेम Filter पे जाएंगे, यहाँ पे यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे ये सभी सिलेक्ट है। अब हम अपने चॉइस के हिसाब से यहाँ पे सिलेक्शन कर सकते हैं कि हमें कौन-कौन यहाँ पे चाहिए। जैसे यहाँ पे सेलेक्ट ऑल लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, अनचेक हो जाएंगे सभी। ये अनचेक होने के बाद अब हम अपने ढंग से यहाँ पे लिस्ट बनाएंगे। जैसे एक अजय चाहिए, यहाँ पे एक मोहित, एक साहिल और एक विजय, ये चाहिए हमें। तो ये देखो यहाँ पे हमने फोर नेम को यहाँ पे चेक किया हुआ है, तो ये फोर नेम की यहाँ पे लिस्ट बन के आ जाएगी। ओके पे क्लिक किया तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो मोहित, अजय, विजय, साहिल, इनकी लिस्ट बन के यहाँ पे आ गई। तो ये Filter होके फोर वैल्यूज़ यहाँ पे आ जाएंगी। अब अगर हम ये Filter लगा हुआ है, इस Filter में एक और Filter हम यहाँ पे लगाना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, जैसे ये इंग्लिश सब्जेक्ट है, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे Filter पे और यहाँ पे इसको अनचेक कर देंगे सभी को। और यहाँ पे हमें कितनी वैल्यू चाहिए, दो वैल्यू चाहिए, एक तो चाहिए 85 वाली, एक चाहिए 65 वाली, ये दो चाहिए। और ओके पे क्लिक किया तो ये देखो दो वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी, Filter के ऊपर Filter यहाँ पे लग जाएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे डेटा को Filter कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने sort and filter के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।